मंगलम पंचपरमेष्टि मंगलम तीर्थंकरम मंगलम विश्वजिन्धर्मं मंगलम वीरशासनं मंगलम वीरशासनं। यस्य स्वयं स्वभावाप्ति रभावे कृष्णकर्मणः तस्मै संज्ञानरूपाय नमोस्तु परमात्मने, नमोस्तु परमात्मने। और ये भी है जो अनादि अनंत ध्रुव बंद बांधते हैं वे अभव्य कैटेगरी में हैं। जो सादी शांत कर्म बांधते हैं, अनादि शांत कर्म बांध सकते हैं, सादी शांत कर्म बांधते हैं, जिनके कर्म का जो आदि तो हुआ है लेकिन उसका अंत भी होता है, ऐसा कर्म बांधते हैं, ऐसे भव्य जीव होते हैं। तो जो अज्ञानी है, जिसको सच्चा आत्मा का ज्ञान नहीं है, उस अज्ञानी को ज्ञानी नहीं बनाया जा सकता। मतलब बिल्कुल बात वैसी हो गई है कि कोई गधा को इंसान बना सकता है क्या? हम्म? एक मास्टर साहब के लिए गधा छोड़ देते हैं, मास्टर साहब जी आप बहुत पुरुषार्थ करते हो, हमने सुना है कि आपके पास जो पढ़ता है ना वो बड़ा आदमी बन जाता है, बड़ा ज्ञानी बन जाता है। सुना है कोई जज बन जाता है, कोई डॉक्टर बन जाता है, कोई वकील बन जाता है, कोई आईएएस, कोई आईपीएस, कोई आईआरएस, ऐसे बड़े-बड़े पढ़े लिखे आदमी बन जाते हैं। हाँ हाँ, क्यों नहीं, क्यों नहीं बन जाते। मैं, मैं ऐसा पढ़ाता हूँ, मेरे अंदर ऐसे पढ़ाने के गुण हैं, मैं जिसको भी एक बार पढ़ाऊँ उसके दिमाग में बिल्कुल बैठ जाता है। अच्छा, यदि बैठ जाता है तो ठीक है, एक काम करते हैं, बैठने दीजिए। हम सोचते हैं कि हमारे घर में गधा है, आप उसे भी पढ़ा दीजिए। वो गधा लेके आ गया, मास्टर साहब ऐसे पढ़ाइए आप, ऐसे भी इंसान बनाइए। बोला तुम्हारा दिमाग ख़राब है, गधे को पढ़ा सकते हैं, क्यों नहीं पढ़ा सकते? पांच इंद्रिय जीव कौन कहलाता है? जो शिक्षा ले सके वो पांच इंद्रिय जीव है।
ध्यान से सुनो, जो शिक्षा ले सके वो कौन सा जीव है? पांच इंद्रिय जीव है। अब गधे को आपने शिक्षा दी तो वो बोझा ढोता है, उतारता है, रखता है, आ, तुम्हारे घर में आ जाता है, चला जाता है। शिक्षा से तो हो रहा है ना वो। तोते को शिक्षा दो तो तोता भी बोलने प्रारंभ करता है, आपके अनुसार चलता है। बंदर को शिक्षा दे दो, घोड़े को शिक्षा दे दो, कुत्तों को शिक्षा दे दो, कुत्ते से बोलते उठो तो उठ जाता है, बैठो तो बैठ जाता है, भौंको तो भौंकने लग जाता है, ठीक है ना। कोई सामान फेंक दो, लेके आओ तो लेके आ जाता है। देखते नहीं सर्कस में किस प्रकार से जानवर अपना नृत्य दिखाते हैं। भले उनको प्रताड़ना करके सिखाया हो, लेकिन सीख गए ना। हम ये नहीं कह रहे उनको प्रताड़ना दो, पर हम ये कह रहे हैं कि यदि बचपन से उनको, बचपन से छोटे बच्चे होते हैं जानवर के, बचपन से उन्हें धीरे धीरे सिखाया जाए तो वो आपकी भाषा समझ जाते हैं और संकेत भी समझ जाते हैं और शिक्षा ले लेते हैं, रिस्पॉन्स देते हैं वो आपको, ठीक है ना। ऐसे ही मास्टर साहब जी ये गधा है, आप भी इसे इंसान बनाओ, ज्ञानी बनाओ। बोले हम नहीं बना सकते, हम कैसे बना सकते हो, योग्यता ही नहीं इसमें। ऐसे ही आचार्य भगवान कह रहे हैं कि तुम अज्ञ को ज्ञानी कैसे बना सकते हो, और बाई चांस तुम्हारे पढ़ाने से वो बन भी जाए तो तुम अहंकार क्यों करते हो? किस बात का अहंकार करते हो? तुमने, मैंने ज्ञानी बना दिया उसे। यदि इस प्रकार की तुम्हारी ताकत है कि मैं बना सकता हूँ तो गधे को बना के दिखाओ फिर। और फिर ये भी तो बताओ कि तुमने कितनों को बना दिया। मास्टर साहब जी बच्चे फेल क्यों हो रहे हैं? फेल हो रहे हैं? हाँ फेल हो रहे हैं। क्यों फेल हो रहे हैं? सभी को पास होना चाहिए। तुम तो सबको ज्ञानी बना रहे हो, सबको पढ़े लिखे बना रहे हो, सबको होशियार बना रहे हो, समझदार बना रहे हो, तो फिर कुछ पास हो रहे हैं, कुछ फेल हो रहे हैं। नहीं नहीं वो पढ़ता नहीं है। अरे वो पढ़ता नहीं है कि आप पढ़ाते नहीं हो? नहीं, हमने सबको पढ़ाया है, एक सा पढ़ाया है। तो हम तो यही तो कह रहे हैं कि आप एक सा पढ़ाते हो तब भी कुछ फेल होते हैं, कुछ पास होते हैं। इसका यही मतलब है ना कि आप पढ़ा रहे ये सत्य है और बच्चे पढ़ रहे ये भ्रम है। हम्म? नहीं नहीं कैसे भ्रम हो सकता है? तो फिर सब पास क्यों नहीं हुए? अरे सबकी अपनी अपनी योग्यता होती है, स्किल होता है, वो उससे ही अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं। तो हमारे भगवान भी तो यही कह रहे हैं भाई कि हम तुझे ज्ञानी नहीं बना सकते हैं, तो अपनी शक्ति से, अपनी अपनी वीर शक्ति से, अपनी ज्ञान शक्ति से ही स्वयं ज्ञानी बन सकता है। तो ठीक है मास्टर साहब जी, कल से हम पढ़ने नहीं आएंगे।
कल से गुरु महाराज जी हम पढ़ने नहीं आएंगे और आप भी क्यों बोल रहे हो, क्यों समझा रहे हो हमें धर्म ध्यान, हमें जब समय आएगा तब समझ लेंगे। भाई बाह्य निमित्त का निषेध नहीं है। बाह्य निमित्त अपना कार्य करे, टीचर पढ़ाए, गुरु पढ़ाए, पुस्तक छपे और तुम उसे पढ़ो, दूसरे का ज्ञान लो। लेकिन ये भी बात सत्य है कि उस ज्ञान को वही ले सकता है जो उस ज्ञान के योग्य हो। हर मिट्टी से घड़ा नहीं बनता है। मिट्टी के योग्य, घड़े के योग्य मिट्टी होना चाहिए तभी वो घड़ा बनता है। जिसमें कंकड़ हो, पत्थर हो, अन्य वस्तुएं हो, तो घड़ा कैसे बन जाएगा? चिकनी मिट्टी चाहिए, बिल्कुल साफ सुथरी और चिकनी मिट्टी हो तो घड़ा बनेगा। हम्म? कुम्हार कितनी भी मेहनत करता रहे, दिन रात चौबीस घंटे कंकड़ पत्थर की मिट्टी से कभी भी घड़ा तैयार नहीं हो सकता। फूट जाएगा बार बार, टूट जाएगा बार बार, सारी मेहनत खराब हो जाएगी। और मिट्टी में योग्यता है तो कुम्हार के हल्के से हाथ से ही वह तुरंत घड़ा बन करके तैयार हो जाता है। तो मिट्टी में योग्यता होना चाहिए। हर मुलायम रोटी नहीं बन जाती है। यदि रवा ज़्यादा है, मोटा मोटा आटा है, तो उससे मुलायम मुलायम रोटी नहीं बनती है, कड़क कड़क रोटी बनती है, खाई भी नहीं जाती, चबती भी नहीं है, चिंगम की तरह चबाओगे फिर से। लेकिन अच्छा पिसा हुआ आटा है, बढ़िया है, जिससे अच्छी रोटी बन सके, तो बनाने वाला रसोई भी अच्छा बना देता है। अन्यथा अच्छा रसोई हो तब भी अच्छा नहीं बना पाता है। तो कहने का मतलब वस्तु की योग्यता पर बहुत कुछ आधारित है। बीज में अच्छी फसल होने की योग्यता नहीं है तो किसान करेगा क्या, खाद करेगा क्या, पानी करेगा क्या, खेत क्या करेगा, बैल क्या करेंगे? ये सब बाह्य निमित्त हैं। एक वस्तु में योग्यता लाने के लिए बाह्य निमित्त बहुत सारे हो सकते हैं और होते ही होते हैं, लेकिन यदि योग्यता ही ना हो। एक मटर में एक ठुर्रू मटर कहलाता है, वो पकता नहीं है। कौन सा मटर बोलते हैं आप लोग? हमारे यहाँ ठुर्रू बोलते हैं। उसको आप कुकर में डालो, कितनी सीटी लगाओ, शाम तक सीटी लगाते रहना, तपाते रहना, लेकिन वो गलने वाला नहीं, ज्यों की त्यों टस से मस नहीं होता, बिल्कुल वैसे ही रहता वो। हम्म? ऐसे ही बाह्य निमित्त सही मिलने के बाद भी वो ठुर्रू चना की तरह उस जीव का उद्धार नहीं हो पाता है।
इसलिए यदि किसी का उद्धार हो जाए तो आचार्य भगवान यही बताना चाह रहे हैं यहाँ पर, भाई तू अहंकार मत करना, तू किसी को ज्ञानी नहीं बना सकता है, और ज्ञानी बन रहा है तो वो अपने ज्ञान के परिणमन से बन रहा है, स्वयं के ज्ञान के दर्शन के परिणमन से वो जो है ज्ञानी बन रहा है। यहाँ तुम ये भी ले लेना, तुम किसी को सुखी नहीं कर सकते हो, वो अपने ही सुख गुण के परिणमन से अपने आप में सुखी हो रहा है। तू किसी को सुखी नहीं कर सकता है, उसके सुख में निमित्त बन सकता है, उसके ज्ञान में निमित्त बन सकता है। मैंने तुझे सुखी किया, मैंने तुझे ज्ञानी बनाया, ऐसा भाव नहीं लाने के लिए ये बात यहाँ पे की जा रही है। और इसी प्रकार से किसी भी अज्ञानी को, मतलब किसी विद्वान, किसी ज्ञानी को अज्ञानी नहीं बनाया जा सकता है, किसी विद्वान को गधा नहीं बनाया जा सकता। मास्टर साहब जी ये पकड़ो, ये विद्वान है, इसको गधा बना दो। भाई हम तेरे ज्ञान को अज्ञान कैसे कर पाएंगे? अब आप सब लोग आओ, मुझे मिथ्या दृष्टि बना दो, मैं नहीं बनना चाहूँ तो कैसे बना दोगे मिथ्या दृष्टि? मेरी श्रद्धा जो है सच्चे देव शास्त्र गुरु के प्रति है, और उसे आप जो है अश्रद्धा में कैसे परिवर्तित कर दोगे? सुनो, छायिक सम्यक दृष्टि जीव के लिए सारा तीन लोक भी आकर के समझाए कि ये गलत है, तो लेकिन उसको भी वो स्वीकार ना करे। छायिक सम्यक दृष्टि, इतनी अटूट श्रद्धा है, साक्षात सामने गलत देखते हुए भी उसकी भगवान के गुरु के प्रति श्रद्धा क्या नहीं होती है। स्वर्गों में चर्चा चली कि पृथ्वी लोक में वर्तमान में राजा श्रेणिक जो है बहुत सच्चा श्रद्धावान जीव है। अच्छा, हम तो नहीं स्वीकार करते, और दो देव जो हैं उनकी परीक्षा लेने के लिए आ गए कि देखें ऐसा श्रद्धावान व्यक्ति संसार में भी है। तो एक ने मुनिराज का रूप बनाया और एक ने आरिका का रूप बनाया, और आरिका भी बनाया गर्भवती वाली, और मुनिराज जो हैं तालाब के किनारे आरिका के साथ बैठे हुए हैं और वहाँ पर वो मछली को पकड़ रहे हैं। उद्यान में माली ने देखा, राजा को जाके बताया कि अपने उद्यान में ऐसे संत साधु आए हुए हैं। तो बोले अच्छा, ये तो बहुत गौरव की बात है, तो चलो दर्शन करने चलते हैं। तो मंत्री लोग जो होते हैं वो सबसे पहले आगे व्यवस्था देखने जाते हैं। वो जब वहाँ पे गए, इस प्रकार की हालत देखी तो भागते हुए आया और मन में लगा कि भैया यदि राजा श्रेणिक ने देख लिए हालत में तो कहीं श्रद्धा कम हो जाएगी, तो जिन शासन का जो है विनाश हो जाएगा।
क्षति हो जाएगी। इसलिए वो गया वापस और बोले राजन कोई बात नहीं, अपन बाद में देखेंगे, बाद में चलेंगे। कई प्रकार की उन्होंने बातें करी, घुमा फिरा कर, डायरेक्ट नहीं की, इनडायरेक्ट। आप रुक जाइए, महाराज जी बिजी हैं, स्वास्थ्य ठीक नहीं है, वो बाद में दर्शन कर लें, दूर चल के आए हैं, ऐसे करके। नहीं नहीं नहीं, क्या बात कर रहे हो, हमारे नगर में साधु आए हों, हम बिना दर्शन के भोजन कर लें, नहीं, बिल्कुल ऐसा हो ही नहीं सकता है। मैं तो किसी भी हालत में दर्शन करूंगा ही करूंगा। बहुत समझाया, बहुत समझाया, नहीं माने, नहीं माने बिल्कुल। वो कई उपाय कि ये रुक जाएं, रुक जाएं, रुक जाएं, आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, कल देख लेना, मौसम सही नहीं है, जलवायु ठीक नहीं है, <laughs> अभी वो रानी नहीं आ पाई है, रानी के साथ भी चलेंगे। बोले सब व्यवस्था हो जाएगी, सब लेके आओ, सबको बुलाओ, हम सब जाएंगे दर्शन के लिए। नहीं माने, चले। अंदर से मंत्री बहुत दुखी हो रहा था। जैसे ही वहां पहुंचे, राजा श्रेणिक ने सब कुछ देखा, लेकिन तीन परिक्रमा लगाई। क्या करी? तीन परिक्रमा लगाई और उठ के बैठ कर के नमोस्तु किया। तीन बार नमोस्तु किया, सुख साथा पूछा और नमोस्तु करते ही चले गए। जब राजा श्रेणिक ने नमोस्तु किया तो सारे मंत्रिमंडल ने नमोस्तु किया, सारी प्रजा ने नमोस्तु किया और वो चले। और रात को अंधेरे में राजा श्रेणिक भेष बदल करके छुप करके वहां पहुंचे। कहां पर? मुनिराज थे, आर्यिका थे। प्रभु आपका ऐसा स्वरूप, अरे तुम समझते नहीं हो, ये आर्यिका जी को दोला उत्पन्न हुआ है, घर में बच्चा है मेरा, और इसको जो है ये खाने की इच्छा हुई है, इसलिए पकड़ रहा हूँ मैं। वो सब ठीक है, पर इस अवस्था में ये ठीक नहीं है। लोगों की श्रद्धाएं टूटती हैं, जिन शासन की अपराहना होती है। कृपा करें आप जो है, मैं आपको फिर भी नमोस्तु नमस्कार करता हूँ। मैं तुच्छ हूँ, मैं छोटा हूँ, मैं आप जैसे महान व्यक्तित्व को कैसे कुछ कह सकता हूँ, कुछ बोल सकता हूँ, बता सकता हूँ। इस प्रकार से अपनी तुच्छता दिखाते हुए, अपनी लघुता दिखाते हुए, विनम्रता दिखाते हुए, श्रद्धा भाव दिखाते हुए राजा श्रेणिक बार बार नमन नमोस्तु करते हुए और क्षमा याचना करते हुए, मुझे क्षमा करना, मुझे क्षमा करना, मैं आपसे बार बार क्षमा मांगता हूँ, मैं धृष्टता कर रहा हूँ, जो मेरा अधिकार क्षेत्र नहीं है उस अधिकार क्षेत्र की सीमा को लांघ रहा हूँ, हे प्रभु मुझे क्षमा करें, हे गुरुदेव क्षमा करें। पर आप विचार करें, इस पर चिंतन करें। आप पर जिन शासन टिका हुआ है, आप जिन शासक के प्रभावक हैं, महावीर की परंपरा के अनुगामी हैं, इस प्रकार से उन्होंने आत्मसंबोधन दिया, हितकारी बनकर के, मित्र बनकर के, अहंकारी बन के नहीं। हाँ तुम बताओ, मानते हो नहीं मानते हो, तो अभी देखूं, ऐसे नहीं, हितकारी बन करके। सच्चा सम्यक दृष्टि जो होता है वो हितकारी होता है, वो कभी किसी को दुख नहीं दे सकता है और अपनी बातों से जिन शासन की अप्रभावना नहीं कर सकता है। हृदय के मित्र बनकर, सुहृत हृदय के मित्र बनकर के उन्होंने संबोधन किया, उन्होंने समझाया। अब वो असली में मुनि आर्य तो थे नहीं, वो देव थे। वो अपने स्वरूप में आते हैं और स्वरूप में आकर के राजा श्रेणिक को नमस्कार करते हैं। धन्य है राजा श्रेणिक, अद्भुत है आपकी श्रद्धा। जैसे हमने सुनी थी स्वर्ग में, जैसी आपकी श्रद्धा की चर्चा चल रही थी, वह चर्चा को आज हमने साक्षात देखा। आप धन्य हैं, आपको नमन हो, नमोस्तु है। तो ये होता है, देखिए, अटूट श्रद्धा को कोई तोड़ नहीं सकता है, ज्ञानी को कोई अज्ञानी बना नहीं सकता है। तो सभी निमित्त मात्र हैं। ज्ञानी को अज्ञानी नहीं बनाया जा सकता और ज्ञानी को अज्ञानी नहीं बनाया जा सकता है। स्वयं की परिणति ही अपने आप में ज्ञानी को अज्ञानी और अज्ञानी को ज्ञान बना सकती है। हम ही जो हैं अपने अज्ञानता को दूर करके ज्ञान प्रकट कर सकते हैं और हम ही जो हैं अपने ज्ञान को दूर करके अज्ञानी हो सकते हैं। लेकिन इसमें जो बाह्य निमित्त कार्य करता है, बहुत ज़बरदस्त कार्य करता है, लेकिन हम उसे अपना अधिकार नहीं दे सकते हैं कि आपके कारण हम ज्ञानी बने और आपके कारण हम अज्ञानी बने। ज्ञानी और अज्ञानी का परिणमन तो हमारा स्वयं का है। हमारे स्वयं की परिणति ही हमें ज्ञानी और अज्ञानी बनाती है। लेकिन बाह्य जो मिलता है वो निमित्त मात्र मन्यस्तु, बाह्य जो है वो निमित्त मात्र है। उदाहरण दिया है, गते धर्मास्ति कायवत, गते धर्मास्ति कायवत। जैसे धर्म अस्ति काय जो है चलने में पुद्गल और जीव को सहायक मात्र है, उदासीन निमित्त है, प्रेरक निमित्त नहीं है। ऐसे ही हमें सभी संसार में उदासीन रूप से निमित्त हैं। यद्यपि प्रेरक निमित्त भी होते हैं, गुरु आदि प्रेरक निमित्त होते हैं, माता पिता प्रेरक निमित्त होते हैं, लेकिन यहाँ पर उदाहरण धर्म अस्तिकाय को दिया है, उदासीन निमित्त बताया है कि संसार में प्रत्येक जीव के प्रत्येक द्रव्य के परिणमन में सब एक दूसरे के निमित्त बने तो वो उदासीन रूप से हैं, स्वयं का स्वयं रूप से परिणमन होता है। ऐसी यहाँ पर ये बात हमें समझना है। शेष विषय कल jinvani स्तुति करते हैं। जा वाणी के ज्ञान से सूझे लोकालो, सो वाणी मस्तक धनु सदा देत हो धो। हे jinvani भारती तोहे जपो दिन नैन, जो तेरी सरना धरे सो पावे सुख चैन। आशा।
कार्यक्रम पाठशाला के पुण्यार्जक थे श्री दिगंबर jain mandir, लोधी कॉलोनी, दिल्ली।